नमस्कार, मैं शाहिद मलिक आपका स्वागत करता हूँ द news India में। हमारे खास प्रोग्राम काला बाजारी। जी हाँ, काला बाजारी। जैसे ही बजट आता है वैसे ही क्यों तंबाकू पदार्थ प्रोडक्ट बेचने वाले लोग, चाहे पान डब्बे हो, सिगरेट हो या कोई तंबाकू खाने वाले हो, तो उन प्रोडक्टों पे ब्लैक मार्केटिंग क्यों होती है, इस बारे में चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं निज़ाम कॉलेज के प्रोफेसर मिस्टर जायसवाल सर। सबसे पहले मैं आपका हमारे खास प्रोग्राम काला बाजारी में आपका स्वागत करता हूं और अपने दर्शकों की तरफ से आपका इस चर्चा में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। सर, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। अभी से नहीं, पिछले दस साल से या पाँच साल से आप इतिहास उठा के देख लीजिए, सरकार जैसे ही बजट आने का अंदेशा होता है तो क्यों तंबाकू पदार्थ बनाने वाले या बेचने वाले क्यों इन प्रोडक्टों पर कालाबाजारी शुरू कर देते हैं? वो लोग कहते, वो लोग, उन लोगों का सोचना यह है कि सरकार इस साल जब बजट लाएगी तो एक्साइज बढ़ाएगी या कुछ भी बढ़ाएगी तो तंबाकू प्रोडक्ट पे रेट बढ़ेंगे। तो ऐसा क्यों है कि वो पहले ही माल शॉर्ट करके कालाबाजारी शुरू कर देते हैं और करोड़ों रुपए के इधर से उधर करते हैं? तो सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए या नहीं?
मलिक जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं भी मेरी ओर से सभी दर्शकों को प्रणाम करता हूं और आप द news India channel का बहुत आभारी हूं कि उन्होंने मुझे इस योग्य समझा कि मुझे इस चर्चा में उन्होंने आमंत्रित किया है। मलिक जी, जैसे कि आपने कहा कहा है कि कई पदार्थों पर, जैसे कि गुटखा है, तंबाकू है, सिगरेट है, इन पर जो है सो बजट से पहले ही कालाबाजारी का कार्य किया जाता है।
कालाबाजारी हो जाती है।
कालाबाजारी। मैं थोड़ा एक दो महीने तीन महीने पीछे से इस बात की आरंभ करूंगा मलिक जी।
जी जी।
जब नोटबंदी की बात आई तो लगभग हर व्यवसाय वाले ने कहा कि भाई हमारा धंधा बहुत मंदा हो गया है, लेकिन समाचार पत्रों के अनुसार और हर आंकड़ों के अनुसार शराब, सिगरेट, गुटखा, पान, ये सब चीज़ों की जो दुकानें थी, इनकी बिक्री में कोई भी फर्क नहीं पड़ा।
जी। जी।
इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि ये एक बुरे व्यसन होते हैं और इसको हम लोग जैसे लत के रूप में मानते हैं।
जी। जी। जी जी।
जिस व्यक्ति को लत पड़ जाती है वो किसी भी कीमत पर उस वस्तु को प्राप्त करना चाहता है और बस इसी चीज़ का फायदा व्यापारी वर्ग जो होता है वो हमेशा उठाता रहा है।
जी बिल्कुल। जी।
तो सरकार को इस पर कदम उठाने चाहिए, देखने चाहिए। मगर
सर, ये बजट आने से कि सरकार इस पे क्यों नहीं सोचती है? मैं आपको माफ़ी चाहूँगा, रोक रहा हूँ कि ये काला बाजारी रुके। हिंद हम लोग कहते हैं हम काला बाजारी रोकेंगे, ब्लैक मार्केटिंग रोकेंगे, ब्लैक मनी को रोकेंगे। ये तो सीधा सीधा ये ब्लैक मार्केटिंग यानी कि आम जनता को सीधा सीधा तंबाकू बनाने, प्रोडक्ट बनाने वाले लोग या जो इनको बेचते हैं या सी एंड एफ जो स्टॉक करते हैं, इसकी कालाबाजारी कर रहे हैं। तो सरकार इसके लिए क्या कदम उठाना चाहिए? जो एरिया पीएस है उनको क्या करना चाहिए? क्या इसकी पुलिस की भी जिम्मेदारी बनती है या सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी बनती है कालाबाजारी रोकने के लिए?
आ, मलिक जी, इसमें सबसे बड़ी समस्या ये है कि इसमें कोई शिकायत, हमारा जो कानून है देश का, उसमें साधारणतः इस पर कार्रवाई तभी की जाती है जबकि किसी प्रकार की कोई शिकायत दर्ज हो।
आज तक मैंने इतने जो है सो जनहित याचिकाएँ देखी है, मगर जैसे कि आपने एक नया मुद्दा एक उठाया है कि भाई बजट से पहले ही इन चीज़ों के दाम कालाबाजारी के रूप में बढ़ा दिए जाते हैं, दाम नहीं बढ़ाए जाते हैं, दाम वही होगा उस पर मैक्सिमम रिटेल प्राइस या एम मगर ये उससे ज़्यादा रेट में बेचते हैं।
रिटेल प्राइस हो एमआरपी
तो उस व्यक्ति, जब वो व्यक्ति जिस, जो इसका आदी होता है, उसको हर कीमत पे वो चीज़ होने माँगता है वो। तो बाद में ये नहीं सोचता है कि भाई ये मेरे को जो है सो मिलने के बाद मैं जाऊँ और जाकर इसके बारे में शिकायत करूँ। मैं समझता हूँ कि ज़्यादातर लोग तो ये जानते भी नहीं है कि उनके पर जो है सो सिगरेट का या तंबाकू के गुटखे का रेट क्या है।
क्या है? सही बात है।
सही रूप से देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि तेलंगाना राज्य में गुटखे पर पाबंदी लगी हुई है।
लेकिन यहाँ खुलेआम बिक रहा है गुटखा, हर पान डब्बे पे चले जाइए, कहीं पे भी चले जाइए, सरकार को सीधे सीधे राजस्व का नुकसान हो रहा है।
जी।
इससे तो अच्छा सरकार ने जो पाबंदी लगाई हुई है उसको चालू कर दे, राजस्व में कुछ आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, हर पान हिंदुस्तान के अंदर मैंने भी अलग अलग क्षेत्रों में मैं जाता रहता हूँ, वहाँ पर देखता हूँ, हम रिपोर्टिंग करते हैं, जहाँ पर बैन है तो वहाँ पे फुल बैन है। लेकिन अब तंबाकू प्रोडक्ट बनाने वालों ने एक नया फार्मूला निकाल दिया है, सरकार ने गुटखा बैन कर दिया। सरकार कहती है कि हमने गुटखा बैन कर दिया, हमारे यहाँ ये पदार्थ नहीं बिकेगा। लेकिन उन्होंने क्या किया है, कंपनी वालों ने एक सादा गुटखा बनाया बिना तंबाकू का, उधर से एक पाउच बना दिया तंबाकू का। अब पब्लिक क्या करती है, दोनों को मिक्स करती है, उनके लिए गुटखा तैयार है, तो उसकी भी वो कालाबाजारी कर रहे हैं। प्लस सिगरेट, आप जैसे आईटीसी कंपनी, बड़ी कंपनी, जो हम उन पर सवालिया निशानी उठाएँगे, शायद कंपनी ब्लैक मार्केटिंग नहीं करती, लेकिन जो उनको स्टॉक करते हैं, जो उनके डीलर हैं या डिस्ट्रीब्यूटर हैं, वो माल को मार्केट से शॉर्ट कर देते हैं।
जी।
पान वाला बोलता है कि जो हमारा सप्लायर है वो बोलता है कि भाई माल मार्केट में नहीं है, आपको चाहिए, आपको अपनी दुकानदारी बढ़ानी है, आप आगे रेट बढ़ा के बेचिए। तो वो लोग क्या नाम है, जो अभी तीस रुपए की डब्बी है, जो होलसेल के अंदर डिस्ट्रीब्यूटर के पास से एक सौ पंद्रह रुपये की मिलती है, पान का डब्बा वाला उसको एक सौ तेईस रुपये की बेचता है, एक डब्बी पे आठ रुपये मिलते हैं। अब वो बोल रहे हैं साहब हमें तो एक सौ पच्चीस रुपये की मिल रही है, एक सौ तीस की बेच रहे हैं, मार्केट में माल शॉर्ट है, तो उसका जिम्मेदार कौन है? सरकार जो आँखें मूंद के बैठी हुई है इन काला बाजारियों की वजह से, या पुलिस जिनके छत्र छाया में ये काम चल रहा है, इसका आखिर जिम्मेदार कौन है? क्योंकि हमारे माननीय मुख्यमंत्री ने क्लियर आदेश दिए हुए हैं, तेलंगाना राज्य में ब्लैक मार्केटिंग नहीं होगी, तो फिर इसकी जिम्मेदारी किसकी बनती है?
मलिक जी, जैसे मैंने अभी अभी आरंभ में भी कहा था आपसे कि ये जो मुद्दा आपने उठाया है, इससे पहले किसी भी जगह पर इस ऐसी बात को जो है सो सामने नहीं लाया गया है।
नहीं लाया जाता।
मैं सबसे बड़ी बात जो है द news India के सारी टीम को और आपको बधाई देता हूँ कि आपने एक ऐसे मुद्दे को लाया है जो कि बिल्कुल अब तक अछूता रहा है। यहाँ तक कि हमें भी जो है सो हम भी इतनी बार बाहर जाते हैं तो व्यापारी वर्ग जो होता है वो हमेशा अपना मुनाफा ही देखता है। नोटबंदी के बाद लोगों को तकलीफ हो रही है, लोगों को तकलीफ ये हो रही है कि नोटबंदी की वजह से तकलीफ नहीं है, उसका फ़ायदा उठाकर जो सरकार, जो अपने व्यापारी वर्ग है वो उन्होंने रेट बढ़ा दिए।
व्यापारी।
जब आपने देखे होंगे प्याज का वही हिसाब था, तुअर की दाल, दालें देखी होंगी आपने, नमक, वो जो कि इंसान के जीवन में जिसके बिना किसी प्रकार का स्वाद नहीं आता है, वो सभी चीज़ों को उन्होंने जो है सो उसका रेट बढ़ा दिया।
ये ये सब चीजें जो खाद्य पदार्थ प्रोडक्ट है ये सब डाउन हो गए। नहीं आता है।
प्याज का रेट देखिए आप सौ रुपये तक जाता है।
जी जी बिल्कुल। जब Black Market होती है तो
उसके बाद सरकार जो है सो उस पर कमर कसती है और उसको बाहर लाती है, राशन की दुकान में बेचती है तो उसका वो हिसाब से जो है सो जल्दी जल्दी कम हो जाता और आठ रुपये दस रुपये आता।
कम हम्म।
तो सरकार के पास जब ये बात जाती है और इसका सबसे बड़ा श्रेय जो है सो मैं चाहता हूँ कि मैं उन्हीं को जो है सो मीडिया कर्मियों को देना चाहूँगा जो इन बातों को लाते हैं, अन्यथा सरकार के पास ये बात पहुँचने में काफ़ी समय लगता है।
जी जी।
इसके बाद नमक की बात आप देखे होंगे, नोटबंदी के बाद नमक का पैकेट जो दस रुपये का पैकेट है वो जो है सो पाँच सौ चार सौ रुपये तक तो पक्का बिका ही बिका है, हज़ार रुपये तक भी बिका है, इसके लिए मारा मारी हुई है।
हजार रुपए तक का बिका है सर वो।
तो इसका जिम्मेदार सरकार नहीं है। सरकार के पास जब ये बात पहुंचती है तो सरकार उस पर ज़रूर जो है सो कार्य करती है। पुलिस विभाग के पास अगर ये शिकायत पहुंचती है, शिकायत करेगा कौन? आप अगर आरटीआई डाल के देखिए कि अगर कि भाई आपके पास कोई सिगरेट या गुटखे का रेट या किसी भी चीज़ का रेट है वो ज़्यादा लगा के जो है सो दे रहा है, अगर आप शिकायत की, की अगर देखें तो कोई भी पुलिस स्टेशन में आपको कहीं भी ऐसी कोई शिकायत नहीं मिलेगी जिसमें कि लिखा हुआ है कि भाई उन्होंने अपने जो है सो माल पर लिखी हुई एमआरपी से ज़्यादा रेट लगाया है।
बेचना रेट लगाए। लेकिन सर मैं सर मैं एक छोटा सा सवाल ये मैं जानना चाहता हूँ, सरकार ने हर चीज़ के लिए एक हेल्पलाइन बनाई हुई है, तो ये जो काला बाजारी होती है तो इसके लिए हेल्पलाइन सरकार ने क्यों नहीं बनाई?
तो ये जागरूकता भी आनी चाहिए।
इसके लिए एक सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए? मैं आपसे थोड़ा सा ये इस पर रोशनी डालने को बोलूँगा।
मैं मेरे विचार ग्राहक सेवा केंद्र का जो सरकारी नंबर है उस पर जो है सो हमें एक बार कोशिश करनी चाहिए जिसमें क्या, और कई बार ऐसे देखा जाए जैसे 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 सूचना मिलती है, कई बार हम भी करते हैं, थिएटर में जाते हैं वहाँ पर एमआरपी से जैसे दस रुपये पंद्रह रुपये ज़्यादा रेट रहता है, हम लोग भी ले लेते हैं और पी लेते हैं, जाने दो भाई दस रुपये के लिए क्या करें।
जी। जी। जी क्या कर
ये थोड़ी जिम्मेदारी हम सभी की और जिनके पास जैसा साधन है कि जो जैसा सरकार तक इस बात को पहुंचा सकते हैं, उनका भी थोड़ा जिम्मेदारी बनती है कि सिर्फ पुलिस प्रशासन सरकार की बात नहीं है मलिक जी, सरकार तक ये बात पहुंचे तो तभी जो है सो उसके ऊपर कोई कार्य।
जैसे कि अभी हमारे मेहमान ने हमें बताया कि ग्राहक सेवा केंद्र जिसका एक नंबर होता है, आप उस पर शिकायत कर सकते हैं, लेकिन हमने भी आज ग्राहक सेवा केंद्र पे कॉल मिलाई, किसी ने फ़ोन नहीं उठाया। तो इसके लिए हमें क्या करना है ये तो मुझे भी नहीं मालूम, आने वाला समय ही बताएगा कि क्या ये ग्राहक सेवा केंद्र पे कंप्लेंट दर्ज होगी या नहीं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ग्राहकों को जागरूक बनना पड़ेगा। जैसा कि हमारे मेहमान ने बताया कि जब तक आप जागरूक नहीं होंगे ये काला बाजारी नहीं रुकेगी। ये काला बाजारी करने वालों को जब तक आप पकड़ेंगे नहीं, उनके खिलाफ नहीं जाएंगे, कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा, पुलिस भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं करेगी। उनसे हम आज बात कर रहे हैं तंबाकू प्रोडक्टों पे जैसा कि बजट आते ही, बजट की आहट सुनते ही तंबाकू प्रोडक्ट मार्केट से गायब हो जाते हैं और उन पे काला बाजारी शुरू हो जाती है। सरकार इसके ऊपर कदम नहीं उठा रही, या सरकार उठाना भी चाहती है तो सरकार को पता नहीं चलता। तो काला बाजारी रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में हम जानते हैं अपने खास मेहमान अविनाश जायसवाल जी से। सर, इसके ऊपर हमें थोड़ी सी रोशनी डालिए कि हमारे दर्शकों को और जो काला बाजारी हो रही है तो उनको क्या करना चाहिए।
सबसे आवश्यक चीज़ है कि नागरिक को जागरूक होना चाहिए। आपने बजट और उससे संबंधित व्यसन के जो पदार्थ हैं उनके बारे में बात की है। मैंने ये अनुभव किया है कि जब बजट आने वाला होता है तो उस समय कई जगहों पर पेट्रोल पंप भी बंद कर दिए जाते हैं।
जी। जी। सर, ऐसा क्यों है?
जैसे ही पेट्रोल पंप वालों को मालूम पड़ता है कि भाई जो है सो रेट बढ़ने वाला है, वो रात में नौ बजे आठ बजे ही अपने पेट्रोल पंप पे ताले लगा देते हैं, ताकि अगर उनके पास एक बीस हज़ार लीटर भी रहा और दो हज़ार रुपये दो रुपये भी अगर बढ़ता है पेट्रोल पर, तो वो करीब करीब जो है उसको चालीस हज़ार का मुनाफा होगा।
जी।
तो सबसे पहले सरकारी कंपनियाँ जो है उनको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो उनके मातहत, उनके अंतर्गत काम करने वाले, उनके अंडर में काम करने वाले जो भी लोग हैं वो किसी भी प्रकार से जनता का शोषण नहीं कर सके। उसके बाद जो बात होती है सिगरेट, तंबाकू, गुटखा, गुटखा तो हम लोग बात कर नहीं सकते क्योंकि अगर राष्ट्रीय स्तर पर देखा जाए तो हम इसके साथ बात करेंगे, अगर राज्य के स्तर पर तो इस पर जो है सो बैन है।
लेकिन सर ये तो जी।
पहले तो गुटखा मिलना ही नहीं चाहिए, अगर गुटखा मिलता भी है
सर, तेलंगाना राज्य के अलावा हिंदुस्तान के करीब बारह राज्यों में गुटखा बैन है, लेकिन आसपास के राज्यों से गुटखा यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर डुप्लीकेट गुटखा बन रहा है। खूब हर पान डब्बे पे आप जाइए गुटखा आपको इजीली मिल जाएगा। ऐसा क्यों है कि सरकार की पाबंदी के बाद फिर ये गुटखा मार्केट में बिक रहा है, उसकी काला बाजारी हो रही है। काला बाजारी यानी कि जो चीज़ दो रुपए की है मार्क सरकार ने बंद कर दिया है, वो चार रुपए का मार्केट में मिल रहा है। तो सरकार को इसमें राज्य सरकार भी नुकसान हो रहा है और सरकार जो हेल्थ के ऊपर, पब्लिक के कैंसर के ऊपर खर्च करती है उसका भी नुकसान हो रहा है। तो सरकार को ऐसे में क्या करना चाहिए? जैसे नोटबंदी हुई थी, नोटबंदी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक घंटे फैसला लिया जिसके अंदर पूरे हिंदुस्तान की 98 परसेंट नोट बंद कर दिए गए, जिससे कि पूरी अर्थव्यवस्था बिगड़ सी गई थी। क्या सरकार को ऐसा ही कदम इस सिगरेट, तंबाकू, गुटखे पदार्थ पे नहीं उठाना चाहिए? क्या ब्लैक बार, ब्लैक मार्केटिंग नहीं रोकनी चाहिए?
अवश्य बिल्कुल रोकनी चाहिए। मैं तो सिर्फ आप तो बोल रहे कि सिर्फ काला बाजारी सिगरेट गुटखे पर होना चाहिए। मनुष्य के जीवन से संबंधित जो मनुष्य के लिए आवश्यक है, एक व्यक्ति जो व्यसन का आदी हो जाता है सिगरेट का या शराब का या गुटखे का, तो वो व्यक्ति जो है सो किसी भी रूप से उसको प्राप्त करना चाहता है।
प्राप्त करना चाहते,
तो सरकार जब इस जो कोई चीज़ की पाबंदी लगाती है, बैन करती है, तो पुलिस और प्रशासन का एक कार्य होता है, जो विभिन्न जो विभाग होते हैं उनका एक कार्य बनता है कि उस कानून को सख्ती से लागू किया जाए। कई बार देख रहे हैं, आप भी देख रहे हैं, पेपर में भी आता है, हैदराबाद में ही ऐसे कई केंद्र है जहाँ पर छापे मारे जाते हैं, और वहाँ पर जो है सो गुटके बनाने की फैक्ट्री रहती है, डुप्लीकेट गुटके रहती है।
छापे मारे जाते हैं। पकड़ी जा अभी कुछ दिन पहले सर क्या नाम है काटेदान में गुटखे की फैक्ट्री पकड़ी गई है।
जी, काटेदान में। जी। बेगम बाजार में भी आपने देखा होगा खाद्य वस्तुओं में जो है सो पूरा मिलावट करने के कारण उनको पकड़ा गया है।
पकड़ा गया।
ऐसा नहीं है कि सरकार सो रही है, प्रशासन सो रहा है, मगर इतना विशाल शहर, मैं हैदराबाद के हद तक की बात करूंगा मलिक जी, हमारा क्षेत्र इतना विस्तृत है, इतनी छोटी छोटी जो है सो घरों में जो है सो कंपनियां और फैक्ट्रियां चल रही है कि सबके बारे में सरकार को जब बात हो, जब होगी जब ये लाइसेंस्ड होगी।
सर हमारा
कई फैक्ट्रियों को तो ना लाइसेंस है ना किसी प्रकार की कोई परमिशन है, मगर फिर भी वो फैक्ट्रियां चल रही है। तो जनता को चाहिए, जैसे बाजू है, हमारी सबसे बड़ी चीज़ यही कि जान दो भाई मेरे को क्या करने का है।
बिल्कुल।
ये जो हमारा रवैया है, ये रवैया जब तक नहीं बदलेगा। और मैंने देखा है मलिक जी, ये मेरा अनुभव रहा है कि जो है सो जो व्यक्ति सामाजिक कार्य करने के लिए इन सब बातों को बाहर लाने का प्रयास करता है, उसको समाज में अरे उसको कुछ काम नहीं होगा, भाई बेकार आदमी है, उसको क्या करने का है, अपने को क्या करने का है, बेच ले रहा होगा, लेने वाला ले रहा, देने वाला दे रहा, इस प्रकार की जो भावना है इससे हटना चाहिए।
इसको बदलना चाहिए।
स्वार्थ की भावना, ये नज़रिया बदलना और ये सोचना चाहिए कि भाई सामने अगर मेरे वजह से अगर मैं कुछ करता हूँ तो किसी एक व्यक्ति का भी भला होता है। जैसे चिरंजीवी की एक पिक्चर आई थी, वो किसी की सहायता करता है तो लोग उससे पूछते कि भाई सहायता लेने वाले कि भाई आपको क्या चाहिए, वो बोलता है कि कुछ भी नहीं, आप तीन लोगों की सहायता करो, और उनसे बोलना है कि वो तीन की करे।
जी। सहायता करो। तीन।
तो एक चेन सिस्टम होना चाहिए कि एक व्यक्ति ये सोचे कि मैं मैं एक व्यक्ति एक शिकायत गलत कार्य का के बारे में अवश्य करूंगा। अगर 10 लाख लोग अगर सोचते हैं, या जो है सो भारत की जनसंख्या जिसकी कि डेढ़ सौ करोड़ के करीब है, अगर उसमें से एक करोड़ लोग भी ये सोचते हैं कि मैं जो है सो शिकायत महीने में कम से कम एक गलत कार्य की शिकायत करूंगा, तो मैं समझता हूं मलिक जी, हो सकता है कि मेरी बात से आप सहमत ना हो, मगर मैं ये समझता हूं कि अगर एक करोड़ शिकायतें जाती है महीने में, अगर एक भी शिकायत करता है तो बहुत बड़ा बदलाव आ सकता है।
जी जी। बिल्कुल।
मगर फिर हमारा वही रवैया, अड़ियल रवैया जिसको हम लोग बोलते हैं, मेरे को क्या करना है, मुझे क्या करना है, मेरा क्या नुकसान है, ये बात नहीं होना चाहिए।
जी जी।
स्वार्थ की भावना से ऊपर उठना चाहिए थोड़ा, मैं अपना टाइम वेस्ट क्यों करूं, इस प्रकार की बातों से।
वेस्ट करो। सर तो इसके अंदर मैं आपको रोकना चाहूँगा, यहाँ पर कुछ लोग शिकायत भी करते हैं तो उसके अंदर जो कानूनी कार्रवाई होती है वो डरता है कि शिकायत करने वाला कहीं थाने के या उसके चक्कर लगाते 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 वो थक जाए, तो वो शिकायत करता ही नहीं।
जी जरूर।
उससे पूछा जाता है आपने शिकायत क्यों करी, आपने आपको कैसे पता चला। उसके इतने कानूनी पचड़े होते हैं जिसमें वो फंसना नहीं चाहता, क्योंकि वो आज की तारीख में आम आदमी कानूनी पचड़ों से या शिकायत करके ऑफिसों के चक्कर नहीं लगाना चाहता। तो इसके अंदर हमारी और सरकार की क्या कोई जिम्मेदारी है या बनती है क्या? इन लोगों को जो शिकायत कर रहा है उनको क्या फैसिलिटी मिलनी चाहिए, उनको क्या करना चाहिए कि एक शिकायत के ऊपर सरकार एक्शन ले, जिसके जिसने शिकायत की है उसकी सूचना गुप्त रखी जाए और उसको परेशान ना किया जाए। क्या सरकार कुछ ऐसा कर सकती है?
मैं समझता हूं कि बहुत कम ऐसा देखा जाता है, क्योंकि आप जो बात कर रहे हैं आपराधिक मामलों की बात अलग है, ये समाज से जुड़ा हुआ मसला है।
जी।
इसमें अगर किसी को कोई बहुत थोड़ी बहुत तकलीफ होती भी है तो उनको उठानी चाहिए।
जी। जी।
मैंने समझता कि पुलिस स्टेशन में बार बार उसको बुलाया जाता है। जैसे कि अभी आपके news इंडिया चैनल, जिसका कि मैं भी अब एक सदस्य हूँ, उसके उसने भी एक कैलेंडर छापा है।
जी जी। जी।
तो उस कैलेंडर में इतने सारे नंबर है कि अगर अगर वो चाहता है कि वो उसकी बात को गुप्त रखी जाए तो वो अपना अप, कम से कम एक अपने नैतिक करते हुए के रूप में कहीं भी एक लोकल कॉल से एक डब्बे से करके बता सकता है कि भाई फला जगह पर ऐसी हो रहा है।
जी।
अगर सौ लोग कंप्लेन करेंगे, सौ में से अगर काला बाजारी के बारे में, हम लोग काला बाजारी के बारे में बात कर रहे हैं, सौ लोग अगर कंप्लेन करेंगे, अगर उसमें से दस लोगों की भी कंप्लेन पर अगर कार्रवाई होगी मलिक जी, तो बहुत बड़ी बात होगी।
ब्लैक मार्क काला बाजारी हो रही है।
यही है, हम लोग, मैं देखता हूँ कि भाई भारतीय समाज में गाड़ी खरीदने से पहले रीसेल वैल्यू के बारे में बात करते हैं हम लोग, ये गलत है।
जी जी बिल्कुल। डीजल वाली।
मेरा काम है, मेरा एक दिल से वजन उतर जाता मलिक जी, कंप्लेन करने के बाद एक मेरा मेरा करते हुए मैंने पूरा किया, उसके बाद में यानी ये जो वजन उतारने वाली बात है वो भी उसको सोचना चाहिए।
जी जी। मैंने पूरा सर, लेकिन आम जनता के अंदर एक धारणा बन गई है, जैसे कि आज ही के अंदर एक सौ रुपये के सिगरेट की डब्बी एक सौ दस रुपये की बिक रही है ब्लैक मार्केटिंग के अंदर, पाँच दो रुपये का गुटखा ब्लैक में पाँच रुपये का बिक रहा है। उनको धारणा बन गई है कि हमें तो ये चीज़ सौ रुपये की चलो एक सौ दस की मिल रही है, कल को सरकार रेट बजट के अंदर रेट बढ़ेगा तो हमें क्या नुकसान होता है, आज बढ़ा ले। लेकिन क्या ये वो ब्लैक मार्केटिंग को बढ़ावा नहीं दे रहे? क्या उस प्रोडक्ट का या उस दुकानदार का बहिष्कार नहीं करना चाहिए? क्या उसके खिलाफ शिकायत नहीं करनी चाहिए? क्या जनता हमारी ये शिकायत नहीं कर सकती है कि ये काला बाजारी आप क्यों कर रहे हो? क्या उसके अगेंस्ट वो प्रोटेस्ट नहीं कर सकते? क्या उसके खिलाफ नहीं जा सकते? ये सोचने वाली सबसे बड़ी बात है, इस पर आप थोड़ा सा बताएँ।
मलिक जी जरूर जा सकते हैं, मगर जाना नहीं चाहते।
जी।
जैसे आप अगर किसी पान के डब्बे पर आप ठहरे, जैसे गुटखे की आपने बात की, पान की दुकान वाला भी एक कोई नए आदमी को गुटखा नहीं बेचता, तो उसको ये मालूम है कि अगर मैं यहाँ से गुटखा नहीं लूँगा तो फिर मुझे गुटखा नहीं मिलेगा।
जी। जी। जी।
एक बात वो हो गई।
जी।
दूसरे जो है सो कई बार ये देखा जाता है कि भाई डब्बे वाले से जो पान का जो खुमचे वाला रहता है उससे जो है सो उसका एक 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 पारिवारिक संबंध के समान हो जाता, वो रोज वहीं पे जाता है।
पान का डब्बा। जी जी।
वो क्या बात है समझ में नहीं आते।
वहीं पे जाए।
मैं समझता हूँ कि नब्बे प्रतिशत लोगों के सिगरेट के लेने के डब्बे फिक्स है, बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो जाते जाते उतरे और कोई चीज़ ले लिए चले।
ले लिए, ले लिए।
उसी प्रकार शराब की भी बात होती, बाहर से जो है सो डब्बे, क्योंकि वो कई बार तो गाड़ी पे स्कूटर पे खड़े रहता है, डब्बे वाले को मालूम रहता है इसको क्या देना है, वो जो है सो डब्बी उसको दे देता।
जी। क्या देना जी।
शराब की भी बात वैसी है। तो एक संबंध जो हो गया है और वो चाहता है कि भाई मैं इस रुपये दो रुपये के लिए मैं अपना समय क्यों बर्बाद करूँ।
बर्बाद करूं,
वो दो रुपए के बारे में सोचता है। रोज के अगर दो रुपए भी बचते हैं तो ये नहीं सोचता कि भाई महीने में मेरे को कम से कम अगर तीस डब्बी है तो साठ रुपये बचेंगे, वो उसको भी सोचना चाहिए।
साठ रुपये।
सबसे बड़ी चीज़ है कि मैं ये जो है सो आपके माध्यम से कहना चाहूँगा कि भाई ऐसी बुरी आदतों से हमको दूर ही रहना चाहिए।
सरकार इतने जागरूकता अभियान चलाती है, सरकार सब कुछ करती है, हम ठीकरा क्या फोड़ते हैं, सरकार क्या आंख मूंद के बैठी हुई है।
नहीं,
लेकिन सरकार के इतने कुछ करने के बावजूद सरकार आम जनता, सरकार ने सिर्फ आम जनता का ख्याल रखते हुए वो सरकार कहती है, हमारे तेलंगाना प्रदेश के मुख्यमंत्री ने आते ही सबसे पहले गुटखा बैन किया, उन्होंने काफ़ी चीज़ों पे सख्ती दिखाई, लेकिन क्या ये एक मखौला नहीं उड़ाया जा रहा कि जो प्रशासनिक अधिकारी बैठे हुए हैं, जो जिनको इनकी निगरानी रखनी चाहिए, ब्लैक मार्केटिंग हो रही है उनको रोकना नहीं चाहिए, उनकी आँखों के नीचे उनके आसपास सब कुछ हो रहा है लेकिन वो कुछ करना नहीं चाहते, वजह क्या है ये आखिर, वो क्यों नहीं करना चाहते?
मैं सबसे आपकी बात को इससे आराम से मैं लूँगा फिर एक बार। जैसे कि एक बात कही जाती है कि भाई आप घोड़े को पानी तक ले आ सकते, उसको पानी पिला नहीं सकते।
जी। पिला नहीं सकते।
सरकार का काम है कि सरकार जो है सो कुछ बातें हैं जो कि पहुंचाना चाहती है, पहुंचाती है।
जी। जी।
आपने देखा होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक था बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ।
बे, बेटी पढ़ाओ।
उसके बाद भी आपके news चैनल पे भी देखे होंगे हम रोज हम समाचार पत्र में पढ़ते कि कई जगह पर बेटियों के साथ जो सो दुर्व्यवहार किया जा रहा है, बहुओं को जलाया जा रहा है।
जी। दुर्व्यवहार हो रहा है, जलाया जा रहा है।
तो ये थोड़ी जागरूकता सर जनता में भी आनी चाहिए।
सर जनता
उसको खुद को देखिए, आप जनरली ये साधारणतः ये देखा जाता है कि भाई लोग बोलते हैं कि भाई उसको खुद को फिक्र नहीं है। जैसे हम रोड पे अगर आप जा रहे हैं तो आप अगर रोड पे आप जा रहे हैं तो कम से कम रोज एक ऐसा छिछोरा बच्चा ज़रूर मिल जाएगा जो कट मारते हुए आपके बाजू से जाएगा और इतनी स्पीड से जाएगा, मगर हम कभी भी नहीं सोचते कि भाई उसको रोके और रोक के उसको समझाए या उसका कंप्लेन करे।
जी जी। बिल्कुल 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 जी। समझा, कंप्लेंट करें।
हम लोग भी जो है सोचते अरे जान दे भाई चले गया ना, अपने को तो कुछ नहीं हुआ।
जी।
इस भावना से हम सबको जो है विशेषकर बुद्धिजीवी वर्ग से, जिनको जो है इन सुविधाओं के बारे में पता है, एक अनपढ़ व्यक्ति से हम लोग ये जो है सो आशा नहीं कर सकते कि वह किसी प्रकार की कंप्लेन करेगा, क्योंकि उसको मालूम ही नहीं होगा कि भाई हेल्पलाइन नंबर क्या होता।
जी। जी जी।
पहले लोगों को सिर्फ आठ नंबर मालूम थे, फिर आठ से जो है सो दस नंबर मालूम है, अब सेलफोन की वजह से एक जीरो मिलाने से नौ नंबर ग्यारह नंबर मालूम है।
तो क्या मैं सर मैं ये जान सकता हूँ क्या इसकी शिकायत ब्लैक मार्केटिंग की पुलिस में भी की जा सकती है ना?
बिल्कुल बिल्कुल की जा सकती, बिल्कुल।
काला बाजारी तो सौ नंबर पे भी वन डबल जीरो पे भी कॉल करके इसकी शिकायत कर सकते।
अभी आपने कहा है कि वही उठा रहे नहीं थे
नहीं, मैं उनका बता रहा हूँ, ग्राहक जा, ग्राहक जागृति का जो नंबर है।
ग्राहक सेवा। हाँ तो मलिक जी ये एक एक सेकंड का काम तो नहीं है ये।
जी जी।
एक दिन में अगर आप कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए, बराबर ऐसा है।
हमारे खास प्रोग्राम काला बाजारी के अंदर हमारे साथ हैं निज़ाम कॉलेज के प्रोफेसर मिस्टर अविनाश जायसवाल। हम बात कर रहे थे काला बाजारी की, क्या काला बाजारी की शिकायत हम पुलिस या वन डबल जीरो पे कॉल करके दे सकते हैं, इसके बारे में हम अविनाश जायसवाल जी से जानेंगे। सर, मैं आपसे अपने दर्शकों की तरफ से जानना चाहता हूं, क्या ब्लैक बाजार, ब्लैक मार्केटिंग की काला बाजारी की शिकायत पुलिस में की जा सकती है और पुलिस इस पर क्या कार्रवाई कर सकती है?
मेरे विचारानुसार मलिक जी की जा सकती है, क्योंकि ब्लैक काला बाजारी हम बोल रहे हैं, मगर वो सिर्फ धोखाधड़ी है।
जी। धोखाधड़ी, ओके।
तो धोखाधड़ी का मामला जो लगभग 420 या 120 कुछ सेक्शन से उन सेक्शंस के अंतर्गत आता है, अगर आप कंप्लेन करेंगे तो पुलिस जरूर हरकत में आएगी। पुलिस में टास्क फोर्स है एक।
एमआरपी से ज़्यादा बेच रहे हैं वो, इसका भी एक प्रावधान है ना कि एमआरपी से ज़्यादा बेचने पर क्या दुकानदार को कितनी सजा, कितनी पेनल्टी, कुछ ऐसा प्रावधान है ना?
हाँ, एमआरपी से ज़्यादा बेचे, अगर नहीं तो कम से कम भाई नहीं तो ग्राहक जो मैनुअल होता है, जैसे इसमें अपने कंज्यूमर फोरम जो होते हैं उसके अंदर इसको सब मालूम होगा।
जी जी। जी जी।
कंज्यूमर फोरम में भी इसकी कंप्लेन की जा सकती है, उसके भी कुछ हेल्पलाइन नंबर्स रहते हैं।
जी जी। जी।
तो कंज्यूमर फोरम में भी इसके बारे में कहा गया, अगर मगर इसके लिए सबसे बड़ी चीज़ ये है मलिक जी कि बात होती है प्रूफ की। अगर आप कंप्लेन करते हैं तो उसके लिए आपको एक रसीद चाहिए।
सर मैं आप जी। जी।
कोई पान वाला, कोई गुटके वाला आपको रसीद देता नहीं।
रसीद नहीं नहीं सर मैं एक चीज़ जानना चाहता हूँ, एक तंबाकू प्रोडक्ट पे जो कालाबाजारी होती है नशे के पदार्थ पे, इसके लिए कौन जिम्मेदार है? कंपनी, डिस्ट्रीब्यूटर या पान डब्बे वाला या सप्लायर, कौन जिम्मेदार है? आखिर कैसे पता चलेगा?
आ, मैं तो ये नहीं समझता हूँ मलिक जी की पूर्ण रूप से ऐसे आईटीसी सबसे बड़ी कंपनी है जो कि सिगरेट बनाती है, सिगरेट बेचती है और ये सब बड़ी बड़ी कंपनियाँ रहती है जो कि लाख, दो लाख, करोड़, दो करोड़ के फ़ायदे के बारे में नहीं सोचती है।
जी।
ये सिर्फ़ बिचौलियों का काम है जो बीच वाले।
सर ये सर ये लाख दो लाख करोड़ की बात नहीं है। हमने पिछले साल का आंकड़ा पता किया था, तंबाकू प्रोडक्ट क्या नाम है, तीन महीने के अंदर हैदराबाद के अंदर ही पचासों करोड़ रुपए से ऊपर की ब्लैक मार्केटिंग केवल सिगरेट की एक कंपनी पे हुआ। और कितने ब्रांड है सिगरेटों के, तंबाकू के कितने ब्रांड है, यानी कि करोड़ों रुपए, यानी कि आप जो देखा जाए तो तीन चार महीने में ये पूरे हिंदुस्तान का हम जोड़ें तो हजारों करोड़ रुपए का ब्लैक मार्केटिंग से इकट्ठा कर लेते हैं। तो इसके लिए सरकार क्यों नहीं सोचती कि बजट से पहले आप और जो इस प्रोडक्ट के ऊपर रेट बढ़ाएँगे तो आपके ऊपर ये कार्रवाई की जाएगी, या उस कंपनी के ऊपर ये जिम्मेदारी डाली जाए कि आपके डिस्ट्रीब्यूटर या आपने माल शॉर्ट किया तो आपके ऊपर ये कार्रवाई की जाएगी, आपको ब्लैक लिस्टेड किया जाएगा। आखिर ये जिम्मेदारी कैसे बनेगी और किसकी बनेगी? सरकार की बनेगी, कंपनी की बनेगी या उसके डिस्ट्री सप्लायर की बनेगी, किसकी बनेगी? कौन लेगा ये जिम्मेदारी?
ये तो चे, ये एक चेन सिस्टम है मलिक जी, इसमें सर सभी की ज़िम्मेदारी है। जैसे कि आपने मैंने शुरू में भी कहा था कि आपने एक ऐसा मुद्दा उठाया जो कि अब तक अछूता रहा है।
सर हजारों करोड़ रुपए की ब्लैक मार्केटिंग होती है।
तो इसमें मैं सरकार को चाहिए कि भाई वो, जैसे मैं अभी भी इसके पहले बोल रहा था आपको इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के बारे में या जो है सो तेल कंपनियों के बारे में, तो जब वो बजट का समय आता है उस समय वो लोग अपना पेट्रोल पंप बंद कर देते हैं।
जी जी जी। सर ये बजट की बात नहीं है, अब, अब तो हर पंद्रह दिन के अंदर सरकार
नहीं, अब अलग है, अब तो जो है सो जैसे पेट्रोल रेट कंट्रोल निकल गया, जब दिल बोले बढ़ा ले रहे, जब उनको अगर उनको मालूम हो जाए कि आज शाम में बढ़ रहा है तो डेफिनेटली वो दो घंटे पहले बंद करके चले आते हैं मलिक जी।
जी। सर इसके इसके ऊपर भी हम ज़रूर ध्यान देंगे। अब के जब रेट पेट्रोल पे रेट बढ़ेगा तो हैदराबाद के तेलंगाना अलग अलग प्रदेशों के आसाम वगैरह सब जगह प्रदेशों में देखेंगे कि कितने पेट्रोल पंप बंद करते हैं। लेकिन यहाँ पर बात हो रही है ऐसे मुद्दे की जो बजट की आहट से होती है कालाबाजारी। आप बजट की आहट से होती है कालाबाजारी और वो प्रोडक्ट है नशीला पदार्थ यानी कि तंबाकू, सिगरेट। क्यों, आखिर क्यों, कैसे, कब रुकेगी ये कालाबाजारी?
जहाँ तक ये सरकारी कंपनियों का है, ये तो इस प्रकार का कार्य नहीं करते। तो जो बिचौलिए होते हैं मलिक जी, जो बीच में जो बोलिए,
सर मैं आपसे अभी माफ़ी चाहूँगा, रुक, इसमें जिम्मेदारी किसकी बनती है? कंपनी जो अपना माल मार्केट में उतार रही है, जिसके उसके रेगुलर कस्टमर है, उनके जेब पे डाका डाल रहे हैं, तो उनको क्या करना चाहिए? उनके डिस्ट्रीब्यूटर कहते हैं कि मार्केट में माल नहीं आ रहा है, वो शॉर्ट कर देते हैं, ब्लैक करते हैं, तो इसकी जिम्मेदारी किसकी? सरकार की है कि आप बजट आने से पहले क्यों बढ़ रहा है? जब वो खाने पीने की चीज़ों पर कार्रवाई कर सकते हैं तो ये तंबाकू प्रोडक्ट जो हज़ारों करोड़ रुपए का ब्लैक मार्केटिंग होती है दो बजट आने से दो महीने पहले से। मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, बजट आने के बाद और जो 10 परसेंट बारह परसेंट सरकार बढ़ाती है तो वो इम्प्लीमेंट आते आते पंद्रह, एक अप्रैल या फ़र्स्ट जून से लागू होता है। लेकिन ये लोग बजट आने से पहले ही अपना दस परसेंट, पंद्रह परसेंट बढ़ा देते हैं।
बढ़ा लेते हैं।
तो आप ये देखिए, और जो तेलंगाना प्रदेश की, मैं हैदराबाद की बात कर लेता हूँ, राजधानी हैदराबाद की, यहाँ पर और जो सौ करोड़ रुपए की डेली सिगरेट बिक रही है तो सीधा सीधा पंद्रह परसेंट आप लगा लीजिए कितना पर डे, पंद्रह करोड़ रुपए, महीने के साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की कालाबाजारी हो रही है।
पंद्रह करोड़।
तो इसकी ज़िम्मेदारी कौन लेगा?
इसकी ज़िम्मेदारी सबसे पहले तो जो इसका संबद्ध विभाग है, जैसे ग्राहकों की कंज्यूमर फोरम है, इसके पास शिकायत अगर जाती है तो उसको तुरंत उसके ऊपर कार्रवाई करनी चाहिए।
जी।
और इसको सबसे बड़ी चीज़ ये है मलिक जी की ये हम लोग इसको बहुत छोटी चीज़ समझते, मीडिया में कहीं भी इस प्रकार की अगर आप है तो कहीं भी ऐसी शिकायत के बारे में नहीं रहता।
सर, लेकिन
आज तक किसी भी न्यूज़पेपर में देखो, आप मुद्दा आज उठाए हैं, बहुत अच्छा, आप बधाई के पात्र हैं आप, ऐसा मुद्दा किसी ने कभी नहीं उठाया। अगर आप इतिहास निकाल के देखें तो मीडिया का देख लो आप, चाहे वो
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रिंट मीडिया ले लो, आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ले लो, मैंने कभी भी इस, इस तरह की बात नहीं की। अब आपके साथ बैठ के जब मैं चर्चा किया हूँ, जब आपने जैसे सारी बातें मुझे बताई है, तो मुझे ऐसी महसूस हो रहा है कि भाई सरकार को इस ओर भी ध्यान देना चाहिए। सरकार तक ये बात पहुंची है या नहीं पहुंची है, सरकार को पता है या नहीं पता है, इसके बारे में हम लोग अभी अंदाज़ा लगा सकते हैं। हमें मानते हुए चलेंगे कि भाई सरकार को इस बात का पता नहीं है। आज आपके माध्यम से हुआ, कल ये बात थोड़ी और फैलेगी। मीडिया का भी काम है कि जैसे इस प्रकार का कहीं भी अगर होता है तो वो जैसे उस समय ये छोटी news रहती मीडिया के लिए, बहुत छोटी news है।
हम्म। जी।
अरे एक रुपये, एक रुपये क्या भाई, एक दस रुपये ज़्यादा ले लिया, ले लेने दो भाई, बोलते जान दो भाई, क्या करने का है, ये छोटी सी बात है।
दस रुपये ज़्यादा, सौ रुपये पे दस रुपये ज़्यादा ले।
मैंने
सर ये हमारे यहाँ आम धारणा सी नहीं बन गई है, चलो दस रुपये ज़्यादा ले लिए, मुझे मेरा पदार्थ मिल गया, या कहीं पर रिश्वत दे के मुझे कोई काम कराना, ये हमारी एक धारणा सी नहीं बन गई है।
बस बस
क्या हमको बदलना नहीं चाहिए अपनी सोच को? क्या जब तक हम नहीं बदले, पहले हमें बदलना फिर अपनी सोच को बदलना, तब तक कुछ नहीं हो सकता।
बिल्कुल। जब मैंने आराम से वही कहा कि हमारे नज़रिए में बदलने की ज़रूरत है, हमको ये सोचना चाहिए मैं सिगरेट नहीं पीता हूँ, मैं पान पान डब्बे पे मेरे से जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं पान नहीं खाता हूँ, मैं सुपारी नहीं खाता हूँ, जर्दे वगैरह से भी दूर हूँ, शराब नहीं पीता हूँ, तो मैं तो मैं ये सोचता हूँ कि भाई अरे मेरे को इससे लेना देना नहीं है।
जी। लेकिन सर मैं आपको एक छोटा सा आंकड़ा बताता हूँ जो हमारी रिसर्च टीम ने पता किया है। हिंदुस्तान में 80 परसेंट आबादी, 80 परसेंट आबादी किसी ना किसी तंबाकू प्रोडक्ट से जुड़ी हुई है। कोई तम गुटखा खाता है, कोई तंबाकू खाता है, कोई सिगरेट पीता है, कोई शराब पीता है, जिसकी ब्लैक मार्केटिंग होती है। तो 80 परसेंट आबादी कैसे कैसे ये ऐसा हो सकता है कि 80 परसेंट आबादी इसके खिलाफ कोई कार्रवाई करने के लिए तैयार नहीं, कुछ कहने के लिए तैयार नहीं, कैसे? आ, क्यों?
मैं तो अपने आप को सौभाग्यशाली समझूंगा कि मैं जो है सो बहुमत में ना हो के अल्पमत में हूँ, बीस प्रतिशत में हूँ मैं।
आप 20 परसेंट लोगों में सर।
मैं बिल्कुल इस आपकी बात से सहमत हूँ, क्योंकि ये इनकी भावनाओं से, इनके शौक से खिलवाड़ किया जा रहा है। उसको ये मालूम है कि अगर मैं दो रुपये दूँ या चार रुपये, जैसे अब मैं एक छोटी सी बात बोलूँगा, छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त, दो, दो अक्टूबर, ऐसे एक दस पाँच छः दिन ऐसे आते हैं जबकि जो है सो हैदराबाद में शराब बंद रही थी।
जी जी। हैदराबाद में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में।
नहीं, एक तीन जैसे बोनालू है, बोनालू रहा तो क्या रहता, सिकंदराबाद क्षेत्र की खुली रही थी, हैदराबाद क्षेत्र की बंद रही थी, तो लोग वहाँ जाते, ज़्यादा रेट पे ला लेते, या वो एक बैनर लगा के रख देता, पिछले दरवाजे से देता।
जी। ओके, अच्छा। ओके।
तो सबसे बड़ी चीज़ है कि इन दिनों में भी जो है सो सरकार, जैसे छब्बीस जनवरी आ रही, आप उसके ऊपर एक कार्यक्रम देखिए, आप छः बजे बंद कर देना हो शाम में, नहीं बंद करते मगर सुबह छः बजे से लेके, ये तो सरकार की है और एक्साइज विभाग की है, जो एक्साइज का विभाग है उसका पूरा पूरा का ये ज़रूरी है कि उस दिन जो है सो टास्क फोर्स के समान जो है सो हैदराबाद शहर में जिसका जो क्षेत्र है उसमें निकले और जो है जहाँ भी हो उस पर कड़ी से कड़ी ऐसी धाराओं में कानून में भी परिवर्तन आए।
जी। जी जी। जी। सर तो इसकी ज़िम्मेदारी किसकी बनती है?
हो सकता है कि कानून इतना लचकदार हो कि वो ऐसा जाएगा और ऐसा बाहर आ जाएगा। जैसे मैं कुछ दिन पहले की आपको एक बात बता रहा हूँ, महबूब नगर जिले में रेती जो होती है, सैंड माफिया है, वो किसी की नहीं सुनता हो।
जी। जी। जी।
तो जब जो है सो भाई उसके ऊपर सरकार बनने के बाद कड़ी कार्रवाई करने की बात हुई तो वहाँ के जो पुलिस विभाग है, वो जो अधिकारी थे, उन्होंने कहा है कि साहब ये हाईकोर्ट में कहा है कि कानून इतना लचकदार है कि वो आता है और जो है सो जो भी है फॉर्मेलिटी पूरी करता है और अपने जो है तो चला जाता है।
तो
तो कानून में भी थोड़ा बदलाव, क्योंकि कानून जब बना था उस समय के कानून में और अब के कानून में अब की जो व्यवस्था है उसमें बहुत परिवर्तन आ गया है। लोग कानून के साथ खेलने का जो है सो एक तरीका बना चुके हैं।
सर
कानून में ऐसी होनी चाहिए, जैसे शराबबंदी है, क्या करते हैं बोलो आप, रात में बारह बजे के बाद शराब बेच रहा है, क्या करते लेके जाते, कल दूसरे दिन सुबह या कुछ जैसे कोर्ट रहता, सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये चालान भरता, वो आ जाता।
तो सर क्या उनके लाइसेंस रद्द नहीं कर देने चाहिए?
बिल्कुल।
क्या ऐसी कंपनियों को बंद बैन नहीं कर देना चाहिए?
कई दुकानों में तो मलिक जी मुझे जो है सो इस बात का अंदाज़ा है, पता भी है, अप्रत्यक्ष रूप से इस बात का मुझे पता है कि जो है सो कई दुकानों में, शराब की दुकान में एक दो तीन नौकर सिर्फ इसी काम के लिए रखे जाते हैं।
तो सर ये ये मैं आपसे एक चीज़, जैसे आपने अभी बहुत अच्छा मुद्दा उठाया कि रात को रात को दस बजे के बाद शराब नहीं बिकनी चाहिए, लेकिन देर रात तक बिकती है, तो क्या ये काला बाजारी नहीं करते होंगे जो देर रात में शराब बेचते हैं?
बिल्कुल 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 आप ये तो पुलिस की भी ज़िम्मेदारी है, पुलिस की ज़िम्मेदारी है ये जो जो क्योंकि ये बहुत छोटे क्षेत्र में रहता पुलिस का एरिया।
तो वो काला बाजारी करते होंगे, तो इसकी ज़िम्मेदारी किसकी है?
एक पुलिस क्षेत्र में अगर बीस अगर जो होते हैं तो उनके पास जो है सो इतना वाहन और जैसे पेट्रोल रहता कि वो एक चक्कर मार के देख सकते। कई बार ऐसा होता है,
लेकिन आखिर वो कार्रवाई क्यों नहीं करती पुलिस? आखिर क्यों एक्साइज, इसकी वजह क्या है?
क्यों नहीं करते? वो भी एक मेरे विचार विचार अनुसार इसमें थोड़ा राजनीतिक हक तक से भी होता है, क्योंकि ज़्यादातर जो ये शराब की दुकानें होती है, कोई साधारण व्यक्ति मिडिल क्लास वाला तो नहीं चलाता।
सर, इसमें इसमें मैं आपकी बात से वो नहीं, राजनीतिक हस्तक्षेप मैं मानता हूँ, लेकिन क्या कानून के अंदर, कानून के दायरे में रहते हुए कार्रवाई पुलिस क्यों नहीं करती है? वजह आखिर पुलिस क्यों चुप रहती है? और मैं, क्योंकि डिबेट हमारी थोड़े लंबी होती जा रही है, वो हमारा दूसरा प्रोग्राम भी है, तो मैं आपसे सिर्फ एक चीज़ जानना चाहूँगा, काला बाजारी करने वालों के खिलाफ पुलिस में कंप्लेंट करनी चाहिए या नहीं?
करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए।
तो ये काला बाजारी को सबसे पहले तो हम पुलिस में कर सकते हैं, फिर जागो ग्राहक के हाँ जी
मगर मलिक जी, बात फिर वही आती है कि कोई भी कानून में इतना लच, इतनी लचक है कि वो फिर आपसे सबूत मांगेंगे।
जी
जैसे एक टास्क फोर्स हैदराबाद में है, मैंने महेश जी उससे अच्छी तरह परिचित है।
जी जी जी
उनका काम है कि कहीं ऐसा हो रहा है तो उनके पास जब कंप्लेन जाती है तो वो पहले उसको देखते, पूरी तरह से मालूमात करते, उसके बाद उस पर हाथ डालते, तो थोड़ा समय हो सकता है उसमें, क्योंकि कानून भी चाहता है कि पुलिस भी ये चाहती है कि भाई जब हम कोई कार्रवाई करेंगे, कोई केस बनाएँगे,
जी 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 जी। लेकिन सर इसके अंदर ज़्यादातर क्या आता है कि ये लोग बेखौफ होकर कालाबाजारी करते हैं, उन, उन ऐसा लगता है जैसे कानून उनकी जेब में है, कानून को उन्होंने खरीद लिया है। तो क्या ऐसे लोगों के खिलाफ कानून को सख्त कार्रवाई नहीं करनी चाहिए?
बिल्कुल करने चाहिए, कानून को सख्त से सख्त करनी चाहिए। और ऐसे विषय में जहां पर जनता के स्वास्थ्य से जुड़ी हुई है, जैसे अभी मैं कुछ देर पहले देख रहा था प्रोग्राम, जैसे तो गोवा के बारे में बता रहा था, कैसीनो है वहाँ पे, कैसीनो बंद करने की बात हर पार्टी कर रही, मगर आने के बाद वो पार्टी भी भूल जा रही हो।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी। सर ये तो, ये तो एक पॉलिटिकल मुद्दा हो गया। हम आज यहाँ पर सिर्फ कालाबाजारी की बात कर रहे हैं, हम अपने अपने प्रदेश की बात कर रहे हैं, तेलंगाना की, हम और से वो नहीं है।
बिल्कुल
लेकिन मैं आपको, क्योंकि हमारे पे टाइम भी कम है, मैं अपने दर्शकों को एक चीज़ बता देता हूँ, हमारे खास प्रोग्राम कालाबाजारी में अगर कोई भी दुकानदार आपसे एमआरपी से ज़्यादा रेट लेता है तो आप उसकी शिकायत पुलिस में कर सकते हैं और जागो ग्राहक केंद्र के अंदर भी उसकी शिकायत कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी प्रोडक्ट पे कालाबाजारी करना एक गैर कानूनी और अमानवीय व्यवहार है, जिसके लिए आपको सजा या जुर्माना दोनों हो सकते हैं। हमारे खास प्रोग्राम कालाबाजारी में
मलिक जी, मैं इसको आपको बीच में रोकूंगा। मैं ये चाहूँगा कि इससे संबद्ध जो भी हेल्पलाइन नंबर्स है आप अपनी स्क्रोलिंग में भी डालिए।
बिल्कुल हम बिल्कुल डालेंगे। और अब नमस्कार, मैं शाहिद मलिक आपका स्वागत करता हूं द news india में। हमारे खास प्रोग्राम काला बाजारी, जी हाँ काला बाजारी, जैसे ही बजट आता है वैसे ही क्यों तंबाकू पदार्थ प्रोडक्ट बेचने वाले लोग, चाहे पान डब्बे हो, सिगरेट हो या कोई तंबाकू खाने वाले हो, तो उन प्रोडक्टों पे ब्लैक मार्केटिंग क्यों होती है, इस बारे में चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं निज़ाम कॉलेज के प्रोफेसर मिस्टर जायसवाल सर। सबसे पहले मैं आपका हमारे खास प्रोग्राम काला बाजारी में आपका स्वागत करता हूं और अपने दर्शकों की तरफ से आपका इस चर्चा में आने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं। सर मैं आपसे एक क्वेश्चन, सवाल पूछना चाहता हूं। अभी से नहीं, पिछले 10 साल से या 5 साल से आप इतिहास उठा के देख लीजिए, सरकार जैसे ही बजट आने का अंदेशा होता है तो क्यों तंबाकू पदार्थ बनाने वाले या बेचने वाले क्यों इन प्रोडक्टों पर कालाबाजारी शुरू कर देते हैं? वो लोग कहते, वो लोग, उन लोगों का सोचना ये है कि सरकार इस साल जब बजट लाएगी तो एक्साइज बढ़ाएगी या कुछ भी बढ़ाएगी तो तंबाकू प्रोडक्ट पे रेट बढ़ेंगे। तो ऐसा क्यों है कि वो पहले ही माल शॉर्ट करके कालाबाजारी शुरू कर देते हैं, वो करोड़ों रुपए के इधर से उधर करते हैं? तो सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए या नहीं?
मलिक जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं भी मेरी ओर से सभी दर्शकों को प्रणाम करता हूँ और आप द news india चैनल का बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे इस योग्य समझा कि मुझे इस चर्चा में उन्होंने आमंत्रित किया है। मलिक जी, जैसे कि आपने कहा कहा है कि कई पदार्थों पर, जैसे कि गुटखा है, तंबाकू है, सिगरेट है, इन पर जो है सो बजट से पहले ही कालाबाजारी का कार्य किया जाता है।
कालाबाजारी हो जाती है।
कालाबाजारी। मैं थोड़ा एक दो महीने तीन महीने पीछे से इस बात की आरंभ करूँगा मलिक जी।
जी जी।
जब नोटबंदी की बात आई तो लगभग हर व्यवसाय वाले ने कहा कि भाई हमारा धंधा बहुत मंदा हो गया है, लेकिन समाचार पत्रों के अनुसार और हर आंकड़ों के अनुसार शराब, सिगरेट, गुटखा, पान, ये सब चीज़ों की जो दुकानें थी, इनकी बिक्री में कोई भी फर्क नहीं पड़ा।
जी। जी।
इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि ये एक बुरे व्यसन होते हैं और इसको हम लोग जैसे लत के रूप में मानते हैं।
जी। जी। जी जी।
जिस व्यक्ति को लत पड़ जाती है वो किसी भी कीमत पर उस वस्तु को प्राप्त करना चाहता है और बस इसी चीज़ का फायदा व्यापारी वर्ग जो होता है वो हमेशा उठाता रहा है।
जी, बिल्कुल। जी।
तो सरकार को इस पर कदम उठाने चाहिए, देखने चाहिए। मगर
सर, ये बजट आने से कि सरकार इस पे क्यों नहीं सोचती है? मैं आपको माफ़ी चाहूँगा, रोक रहा हूँ कि ये काला बाजारी रुके। हिंद, हम लोग कहते हैं हम काला बाजारी रोकेंगे, ब्लैक मार्केटिंग रोकेंगे, ब्लैक मनी को रोकेंगे। ये तो सीधा सीधा ये एक ब्लैक मार्केटिंग यानी कि आम जनता को सीधा सीधा तंबाकू बनाने, प्रोडक्ट बनाने वाले लोग या जो इनको बेचते हैं या सी एंड एफ जो स्टॉक करते हैं, इसकी कालाबाजारी कर रहे हैं। तो सरकार इसके लिए क्या कदम उठाना चाहिए? जो एरिया पीएस है उनको क्या करना चाहिए? क्या इसकी पुलिस की भी जिम्मेदारी बनती है या सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी बनती है कालाबाजारी रोकने के लिए?
मलिक जी, इसमें सबसे बड़ी समस्या ये है कि इसमें कोई शिकायत, हमारा जो कानून है देश का, उसमें साधारणतः इस पर कार्रवाई तभी की जाती है जबकि किसी प्रकार की कोई शिकायत दर्ज हो। आज तक मैंने इतने जो है सो जनहित याचिकाएँ देखी, मगर जैसे कि आपने एक नया मुद्दा एक उठाया है कि भाई बजट से पहले ही इन चीज़ों के दाम कालाबाजारी के रूप में बढ़ा दिए जाते हैं, दाम नहीं बढ़ाए जाते हैं, दाम वही होगा उस पर मैक्सिमम रिटेल प्राइस एम आर पी, मगर ये उससे ज़्यादा रेट में बेचते हैं।
रिटेल प्राइस हो, एमआरपी
तो उस व्यक्ति, जब वो व्यक्ति जिस जो इसका आदी होता है उसको हर कीमत पे वो चीज़ होने माँगता है, वो तो बाद में ये नहीं सोचता है कि भाई ये मेरे को जो है सो मिलने के बाद मैं जाऊँ और जाकर इसके बारे में शिकायत करूँ। मैं समझता हूँ कि ज़्यादातर लोग तो ये जानते भी नहीं है कि उनके पर जो है सो सिगरेट का या तंबाकू के गुटखे का रेट क्या है।
क्या है? सही बात है।
सही रूप से देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि तेलंगाना राज्य में गुटखे पर पाबंदी लगी हुई है।
लेकिन यहाँ खुलेआम बिक रहा है गुटखा, हर पान डब्बे पे चले जाइए, कहीं पे भी चले जाइए, सरकार को सीधे सीधे राजस्व का नुकसान हो रहा है।
जी।
इससे तो अच्छा सरकार ने जो पाबंदी लगाई हुई है उसको चालू कर दे, राजस्व में कुछ आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, हर पान हिंदुस्तान के अंदर मैंने भी अलग अलग क्षेत्रों में मैं जाता रहता हूँ, वहाँ पर देखता हूँ, हम रिपोर्टिंग करते हैं, जहाँ पर बैन है तो वहाँ पे फुल बैन है। लेकिन अब तंबाकू प्रोडक्ट बनाने वालों ने एक नया फार्मूला निकाल दिया है। सरकार ने गुटखा बैन कर दिया, सरकार कहती है कि हमने गुटखा बैन कर दिया, हमारे यहाँ ये पदार्थ नहीं बिकेगा। लेकिन उन्होंने क्या किया है, कंपनी वालों ने एक सादा गुटखा बनाया बिना तंबाकू का, उधर से एक पाउच बना दिया तंबाकू का। अब पब्लिक क्या करती है, दोनों को मिक्स करती है, उनके लिए गुटखा तैयार है, तो उसकी भी वो कालाबाजारी कर रहे हैं। प्लस सिगरेट, आप जैसे आईटीसी कंपनी, बड़ी कंपनी, जो हम उन पर सवालिया निशानी उठाएँगे, शायद कंपनी ब्लैक मार्केटिंग नहीं करती, लेकिन जो उनको स्टॉक करते हैं, जो उनके डीलर हैं या डिस्ट्रीब्यूटर हैं, वो माल को मार्केट से शॉर्ट कर देते हैं।
जी।
पान वाला बोलता है कि जो हमारा सप्लायर है वो बोलता है कि भाई माल मार्केट में नहीं है, आपको चाहिए, आपको अपनी दुकानदारी बढ़ानी है, आप आगे रेट बढ़ा के बेचिए। तो वो लोग क्या नाम है, जो अभी तीस रुपए की डब्बी है जो होलसेल के अंदर डिस्ट्रीब्यूटर के पास से एक सौ पंद्रह रुपये की मिलती है, पान का डब्बा वाला उसको एक सौ तेईस रुपये की बेचता है, एक डब्बी पे आठ रुपये मिलते हैं। अब वो बोल रहे हैं साहब हमें तो एक सौ पच्चीस रुपये की मिल रही है, एक सौ तीस की बेच रहे हैं, मार्केट में माल शॉर्ट है, तो उसका जिम्मेदार कौन है? सरकार जो आँखें मूंद के बैठी हुई है इन काला बाजारियों की वजह से, या पुलिस जिनके छत्र छाया में ये काम चल रहा है, इसका आखिर जिम्मेदार कौन है? क्योंकि हमारे माननीय मुख्यमंत्री ने क्लियर आदेश दिए हुए हैं, तेलंगाना राज्य में ब्लैक मार्केटिंग नहीं होगी, तो फिर इसकी जिम्मेदारी किसकी बनती है?
मलिक जी, जैसे मैंने अभी अभी आरंभ में भी कहा था आपसे कि ये जो मुद्दा आपने उठाया है, इससे पहले किसी भी जगह पर इस ऐसी बात को जो है सो सामने नहीं लाया गया है।
नहीं लाया जाता।
मैं सबसे बड़ी जो बात जो है द news India के सारी टीम को और आपको बधाई देता हूँ कि आपने एक ऐसे मुद्दे को लाया है जो कि बिल्कुल अब तक अछूता रहा है। यहाँ तक कि हमें भी जो है सो हम भी इतनी बार बाहर जाते हैं तो व्यापारी वर्ग जो होता है वो हमेशा अपना मुनाफा ही देखता है। नोटबंदी के बाद लोगों को तकलीफ हो रही है, लोगों को तकलीफ ये हो रही है कि नोटबंदी की वजह से तकलीफ नहीं है, उसका फ़ायदा उठाकर जो सरकार जो अपने व्यापारी वर्ग है वो उन्होंने रेट बढ़ा दिए।
व्यापारी।
जब आपने देखे होंगे प्याज का वही हिसाब होता, तुअर की दाल, दालें देखी होंगी आपने, नमक, वो जो कि मनु इंसान के जीवन में जिसके बिना किसी प्रकार का स्वाद नहीं आता है, वो सभी चीज़ों को उन्होंने जो है सो उसका रेट बढ़ा दिया।
ये ये सब चीजें जो खाद्य पदार्थ प्रोडक्ट है ये सब डाउन हो गए, नहीं आता है।
प्याज का रेट देखिए आप सौ रुपये तक जाता है।
जी जी बिल्कुल, जब Black Market होती है तो
उसके बाद सरकार जो है सो उस पर कमर कसती है और उसको बाहर लाती है, राशन की दुकान में बेचती है, तो उसका वो हिसाब से जो है सो जल्दी जल्दी कम हो जाता और आठ रुपये दस रुपये आता।
कम हो हम्म।
तो सरकार के पास जब ये बात जाती है और इसका सबसे बड़ा श्रेय जो है सो मैं चाहता हूँ कि मैं उन्हीं को जो है सो मीडिया कर्मियों को देना चाहूँगा जो इन बातों को लाते हैं, अन्यथा सरकार के पास ये बात पहुँचने में काफ़ी समय लगता है।
जी जी।
इसके बाद नमक की बात आप देखे होंगे, नोटबंदी के बाद नमक का पैकेट जो दस रुपये का पैकेट है वो जो है सो पाँच सौ चार सौ रुपये तक तो पक्का बिका ही बिका है, हज़ार रुपये तक भी बिका है, इसके लिए मारा मारी हुई है।
हज़ार रुपए तक का बिका है सर वो।
तो इसका जिम्मेदार सरकार नहीं है। सरकार के पास जब ये बात पहुंचती है तो सरकार उस पर ज़रूर जो है सो कार्य करती है। पुलिस विभाग के पास अगर ये शिकायत पहुंचती है, शिकायत करेगा कौन? आप अगर आरटीआई डाल के देखिए कि अगर कि भाई आपके पास कोई सिगरेट या गुटखे का रेट या किसी भी चीज़ का रेट है वो ज़्यादा लगा के जो है सो दे रहा है, अगर आप शिकायत की, की अगर देखें तो कोई भी पुलिस स्टेशन में आपको कहीं भी ऐसी कोई शिकायत नहीं मिलेगी जिसमें कि लिखा हुआ है कि भाई उन्होंने अपने जो है सो माल पर लिखी हुई एमआरपी से ज़्यादा रेट लगाया है।
बेचना रेट लगा है। लेकिन सर मैं सर मैं एक छोटा सा सवाल ये मैं जानना चाहता हूँ, सरकार ने हर चीज़ के लिए एक हेल्पलाइन बनाई हुई है, तो ये जो काला बाजारी होती है तो इसके लिए हेल्पलाइन सरकार ने क्यों नहीं बनाई?
तो ये जागरूकता भी आनी चाहिए।
इसके लिए एक सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए? मैं आपसे थोड़ा सा ये इस पर रोशनी डालने को बोलूँगा।
मैं मेरे विचार में ग्राहक सेवा केंद्र का जो सरकारी नंबर है उस पर जो है सो हमें एक बार कोशिश करनी चाहिए, जिसमें क्या और कई बार ऐसे देखा जाए जैसे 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 सूचना मिलती है, कई बार हम भी करते हैं, थिएटर में जाते हैं, वहाँ पर एमआरपी से जैसे दस रुपये पंद्रह रुपये ज़्यादा रेट रहता है, हम लोग भी ले लेते हैं और पी लेते हैं, जाने दो भाई दस रुपये के लिए क्या करें।
जी। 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 क्या कर
ये थोड़ी जिम्मेदारी हम सभी की और जिनके पास जैसा साधन है कि जो जैसा सरकार तक इस बात को पहुंचा सकते हैं, उनका भी थोड़ा जिम्मेदारी बनती है कि सिर्फ पुलिस प्रशासन सरकार की बात नहीं है मलिक जी, सरकार तक ये बात पहुंचे तो तभी जो है सो उसके ऊपर कोई कार्य।
जैसे कि अभी हमारे मेहमान ने हमें बताया कि ग्राहक सेवा केंद्र जिसका एक नंबर होता है, आप उस पर शिकायत।